हाल ही में मैंने दो TWS earbuds टेस्ट करे थे, नॉइज़ बड ज़ीरो और वन प्लस बड्स थ्री। उनके अराउंड मैंने एक वीडियो भी बनाई है, आप उसे यहाँ पे कार्ड में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। पर इस वीडियो के लिए आज मैं एक नए ईयरबड्स लाया हूँ जो है Redmi Buds 5। और यार ये वाले ना और भी बेटर वैल्यू आपको प्रोवाइड करते हो the OnePlus Buds 3, क्योंकि यहाँ पे जो features हैं fast pairing, dual connection, ANC और बहुत कुछ, मतलब ये वाले यार features है ना, ये आपको और भी एक्सपेंसिव वाले मॉडल्स में मिलते हैं, वन प्लस बड्स थ्री में मिलते हैं। इनफैक्ट नॉइज बड ज़ीरो जो कि Redmi Buds 5 से हज़ार रुपये ज़्यादा महंगे हैं, उनमें ये features नहीं है जैसे कि फास्ट पेयरिंग और Dual-Connection. तो क्या दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए में Redmi Buds 5 worth it है? यही बात पता लगाने वाले हैं इस वाली वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं Fiiber बाय India Today. और जिससे पहले मैं आपको इसका गुड और बैड बताऊं भाई, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार अगर अभी तक नहीं कर रखा, और डेफिनेटली बेल आइकन को भी दबा देना ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो ये है Redmi के Buds 5, काफी सिंपल सा स्क्वायरिश पेबल लाइक डिजाइन है केस का, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिल रहा है, साइड में पेयरिंग वाला बटन है, मैट और ग्लॉसी इंसर्ट दिए गए हैं और यही सब है इसकी डिजाइन के बारे में। अब लिड को ओपन करने के बाद जब आप शट करते हो ना, एक वो थर्ड सा जो साउंड आता है वो मुझे यहाँ पर देखने को नहीं मिला, जो कि मुझे काफी पसंद आया वन प्लस बड्स थ्री के साथ, या फिर सी एम एफ बड्स को मैं बंद करता हूँ काफी वो रीअश्योरिंग थर्ड सा साउंड आता है। पर उसके अलावा अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ, बिल्ड क्वालिटी काफी बेहतरीन है Redmi Buds 5 की, कोई भी कंप्लेंट्स नहीं। इनफैक्ट जो हिंज भी है वो भी मुझे कुछ ऐसा फ्लिम्जी वगैरह नहीं लगा। तो अब केवल अगर मैं बड्स की बात करूँ तो काफी बेहतरीन लगे मुझे, लाइट वेट डिजाइन है, रबर टिप्स आपको दिए गए हैं, पर जो स्टेम है यार वो काफी स्पेशल लगता है। सिल्वर ग्लॉसी सी स्ट्रिप आपको यहाँ पर दी गई है जो डेफिनेटली एक कैरेक्टर ऐड करती है लुक में, और ये वाला टच एरिया भी है बड्स का। अब जो कंबाइंड वेट है ईयरबड्स का वो 10.25 ग्राम्स है और मुझे काफी कंफर्टेबल लगे ये पहनते वक्त। मोर ओवर जो सील आपको मिलता है कानों में काफी सिक्योर फील होता है और कभी भी मुझे ऐसा नहीं लगा कि भाई ये कान से निकल के गिर जाएंगे। तो ओवरऑल अगर मैं लुक्स की बात करूं या फिर बिल्ड क्वालिटी की बात करूं या फिर मैं अगर कंफर्ट की बात करूं कि भाई कानों में कैसे लगते हैं, मेरे हिसाब से Redmi ने काफी बेहतरीन काम किया है with the Redmi Buds 5। In fact अगर यार मैं छोटी मुंह बड़ी बात कहूंगा कि अपने प्राइस से ना ये ज़्यादा ही एक्सपेंसिव लगते हैं, अपने प्राइस से ज़्यादा एक्सपेंसिव फील होते हैं Redmi Buds 5। ऑलराइट, आगे बात करते हैं तो Redmi Buds 5 में Google Fast Pairing और Dual-Connection जैसे features है। तो जैसे ही मैंने भाई लिड को खोला इन बड्स का, ऑटोमेटिकली पॉपअप कर गया भाई फोन पे मेरे, मतलब रेडी टू बी पेयर्ड था एंड गुड टू गो था। ऑफकोर्स Redmi Buds 5 को अपने फोन के साथ पेयर करना काफी सीमलेस प्रोसेस है, काफी सिंपल प्रोसेस है, ऑटोमेटिक प्रोसेस है। इसके अलावा अगर आपको फुल एडवांटेज लेना भाई features का, तो आपको अपने फोन में Xiaomi earbuds app download करना पड़ेगा, Google Play Store पे अवेलेबल है। और जैसे ही आप ऐप ओपन करते हैं आप टच कंट्रोल्स को अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। इसके अलावा इन ईयर डिटेक्शन जैसे features या फिर Dual-Connection इस प्राइस रेंज में, और एक custom ear tip fit test भी आपको मिल जाएगा।
साथ ही साथ आपका ऑडियो कैसा साउंड करता है, कि आपको ट्रेबल ज़्यादा पसंद है, आपको बेस ज़्यादा पसंद है, वो सब भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हो। फाइनली ये जो टॉप पे आप सेटिंग देख रहे हो ना, हाँ जी, ANC और ट्रांसपेरेंसी मोड जैसे features आपको मिल रहे हैं यहाँ पर। अगर आपने स्टार्टिंग में मिस कर दिया, आपको फिर से बता दूं, Redmi Buds 5 में अप टू 46 डेसिबल्स का ANC feature दिया गया है। तो जहां बात आती है नॉइस कैंसिलेशन की, आप काफ़ी अप्रिशिएट करने वाले हो भाई Redmi Buds 5 को, क्योंकि आसपास के एम्बियंट नॉइसेज होते हैं ना, जो रिलेटिवली क्वाइटर एनवायरनमेंट जैसे कॉफ़ी शॉप हो गया, ऑफिस में, वहां पे ANC काफ़ी बेहतरीन तरीके से अपना काम करता है। इनफैक्ट रबर टिप्स की वजह से जो पैसिव नॉइस कैंसिलेशन है वो भी काफ़ी अच्छा है Redmi Buds 5 का। पर अगर हम थोड़े से ज़्यादा शोर शराबे वाले एरिया में जाते हैं, जैसे कि गाड़ी के अगर आप हॉर्न की बात कर लो या रोड पे आप ट्रैवल करते हो, रोड पे चल रहे हो, वो सब जो साउंड होता है ना वो थोड़ा बहुत पता लगता है। पर अगर मैं कहूँ मोटा मोटा अपने प्राइस के हिसाब से बेसिकली, तो ANC Redmi Buds 5 का मुझे काफ़ी पसंद आया। तो चलिए अब बात करते हैं मेन टॉपिक पे कि भाई इनका साउंड कैसा है। मेरे हिसाब से काफी बेहतरीन। तो मेरे हिसाब से Redmi Buds 5 का one of the stand out features है भाई इसके इंप्रेसिव साउंड क्वालिटी। और मैं ये ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि भाई जो प्राइस है इसका, उसके हिसाब से जो ऑडियो आउटपुट यहाँ पे आपको मिल रही है काफी अच्छी है। स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ तो Redmi Buds 5 में 12.4 मिलीमीटर के डायनामिक ड्राइवर्स है, साथ ही साथ एक टाइटेनियम कोटेड डायफ्राम है। सपोर्ट आपको यहाँ पर SBC और AAC कोडेक्स का मिल रहा है और कनेक्टिविटी के लिए ब्लूटूथ 5.3 दिया गया है। तो ऑडियो इफेक्ट्स के बारे में मैंने अभी आपको बताया था, आप अपने लाइकिंग के हिसाब से उसे ट्वीक कर सकते हैं, सेटिंग्स में जाके सेट कर सकते हैं। और जब हम इन सारे फैक्टर्स को कंबाइन कर देते हैं तो जो आपको साउंड एक्सपीरियंस यहाँ पे मिलता है ना, काफी पर्सनलाइज्ड मिलता है Redmi Buds 5 पे। मेरे टेस्टिंग में Redmi Buds 5 यार काफी एक्सेलेंट साउंड क्वालिटी देते हैं, मतलब अक्रॉस म्यूजिक जॉनर्स में बात करो, स्पेशली इंडी पॉप म्यूजिक जो मुझे काफी पसंद है। वोकल्स काफी क्रिस्प साउंड करते हैं, बेस काफी पंची है। मतलब अगर आपको हिप हॉप म्यूजिक पसंद है या फिर आप आर एंड बी पसंद करते हैं या फिर आप मेरी तरह है जिसे भाई डेली डोज चाहिए शाहरुख खान के म्यूजिक का, तो भाई ये वाली जो ईयरबड्स हैं अगेन फॉर इट्स प्राइस काफी प्लेजेंट लिसनिंग एक्सपीरियंस देते हैं। फाइनली जब बात आती है एंड्योरेंस की, केस में 480 एम एच की बैटरी, वहीं बड्स में चौवन एम एच की बैटरी है दोनों ही बड्स में। और चार्जिंग के लिए भाई फुल चार्ज या डेढ़ घंटे में ये बड्स हो जाते हैं। तो Redmi यहाँ पर काफी बड़े नंबर्स क्लेम करते हैं कि भाई बड्स का एंड्योरेंस काफी ताबड़तोड़ है, और मैं ये कंफर्म कर सकता हूँ कि भाई Redmi Buds 5 डिलीवर करते हैं। मेरे यूजेज में जहां पर मिक्स्ड आप बोलो ANC और ट्रांसपेरेंसी मोड मैंने लगाया और वॉल्यूम को 70% पे मैं मोस्टली रखता था, तो Redmi Buds 5 ईजिली मुझे 6 से 7 घंटे का प्ले टाइम दे रहे थे। मतलब इस टाइप की बैटरी लाइफ यार मोर देन इनफ है किसी के लिए भी। और उसके बावजूद भी अगर आपके Redmi Buds 5 की बैटरी खत्म हो जाती है खुदा ना खास्ता, तो आप जल्दी से बड्स को डाल दो केस में और 10 मिनट में, कुछ ही मिनटों में यार वो रेडी टू गो हो जाते हैं। तो 100 बात की एक बात, क्या Redmi Buds 5 worth it हैं?
मेरे हिसाब से एब्सोल्युटली यस। तो देखो दोस्त, अगर मैं निटपिक्स यहाँ पर निकालने लग जाऊँ ना तो दो कॉन्स मैंने भी पाए यहाँ पर Redmi Buds 5 के साथ। फॉर एग्जाम्पल एक dedicated low latency gaming mode यहाँ पर आपको नहीं दिया गया है, या फिर टच कंट्रोल्स की बात करूँ, हाँ टच कंट्रोल्स आपको सारे मिल रहे हैं स्किप और ट्रैक करने के, या प्ले पॉज या फिर वॉल्यूम को इंक्रीज डिक्रीज करने का। पर जब आप ऑपरेट करते हो ना, टच कंट्रोल्स कभी-कभी हिट और मिस हो जाते हैं यार, मतलब इरिटेटिंग हो जाता है वो। पर अगर मैं मेन बात करूं साउंड एक्सपीरियंस की, Redmi Buds 5 वहां पर खरा उतरता है, या फिर features जैसे कि ANC, fast charging, Google Fast Pairing या फिर Dual-Connection. ध्यान दीजिए गाइज, ये वाले जो features है ना वो महंगे वाली ईयरबड्स में मिलते हैं। और फिर जब आप इस पूरे पैकेज के प्राइस पे ध्यान देते हैं जो कि है दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, मुझे नहीं लगता यहाँ पर कोई भी कंप्लेन करने वाली बात है। Fiiber रेट करता है Redmi Buds 5 को अ गुड 8 आउट ऑफ 10। बाकी आप लोगों के Redmi Buds 5 को लेके कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है, मुझे बताएं कमेंट्स में, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सवालों को जवाब दे पाऊं। और बाकी जल्दी मिलता हूं यार आपसे दूसरी वाली वीडियो में। Till then take care of yourself and thank you for watching.